हेलो बच्चो अगर आप भी नवोदे विदाले के रिजल्ट में फेल होचके हैं जी हां बच्चो आप सभी के लिए खुशकब रही है जिन बच्चो का सेलेक्शन नहीं हुआ है नवोदे विदाले क्लास 6 का जो रिजल्ट आये था कल सभी ने रिजल्ट चेक लिए सभी को पता चल गए कौन फेल है कौन पास है जो बच्चे फेल होगे हैं वो सभी लोग इस वीडियो को देखना जो पास हैं वो भी वीडियो को दिखेंगे फेल वाले बच्चे जरूर देखना देखे बच्चो आप सभी के लिए खुशकब दिया है आपका दोबारा से और सबसे पहले ये अपडेट आजे विद्यागाने डूप चल पर दी जा रही है जी हां बच्चो आपने दोखा आगा अगर आप फेल हुए होंगे तो वहां पर लिखा होगा या नहीं कि नभूदय पर धाले की वेटिंग लिस्ट भी आएगी आप वेटिंग लिस्ट टॉपिक के उपर बात करने वाले हैं अगर आपके ज्यादा नंबर थे तो आपका सेलेक्शन क्यों नहीं हुआ और आपकी जो सेकंड लिस्ट वेटिंग लिस्ट है कब आएगी क्या आप द्वारा से फारम भर सकते हैं या फिन नहीं वो सब कुछ आज की वुटम बाते कर कर दै에गा आपको नीचे करना कि पर बात करने ऒसे नब की दूसरी की लिस्ट के बारे में तो पहले नमर पर ये अप अब जैसी आप उस बॉक्स पर किलिक करोगे तो फिर से आप इस तरह के बेज पर आजाएगा आपको नीचे करना है थोड़ा सा और नीचे करना है तो यहां पर लिखेगा दूसरी रिजल्ट लिस्ट के बारे में कब आएगी तो यहां पर आप देख पार होंगे यहां पर ल रिजल्ट है यहां से आप चेक कर पाएंगे और उसके बाद वेटिंग लिस्ट की जो डेट बताई जा रही है आप देखिए दूसरी रिजल्ट के रुकावाइगा कौन से महीने वैने वाला वो सब कुछ यहां पर बताया जारा है ठीक है तो आप इस वीडियो में मैंने बताया कि आपको क्या करना है सबसे पहले आपको दूसरी रिजल्ट का मतलब दूसरी रिजल्ट का वेट करना है और दूसरी रिजल्ट वेटिंग लिस्ट में कितने बच्चों का सेलेक्शन होगा जिसको वेटिंग लिस्ट बोलते हैं दूसरी रिजल्ट को तो देखिए waiting list में highest number वाले बच्चों का selection होता है मैं पहली बता रहेता हूँ पहला reason तो हो गया हमारा पहला doubt था कि waiting list का आप आएगा जो बच्चे fail होगा है उनको कुछ नहीं करना है बच्चो waiting list का wait करना क्या होती है second list भी आती है 98 number था किसी भी category से हो अगर selection हुआ maximum chances है कि सबी बच्चों का हो भी होगा पर किसी मतलब 3-4 बच्चे ऐसे होगे या फिर हर एक district में एक हैं दो बच्चे ऐसा बोल रहा होगा कि sir मेरे number उससे ज़्यादा थे उसका क्यों होगा मेरा क्यों होगा अगर ऐसे भी आपके मन में डाउट है तो मन में इसे डाउट निकाल दीजे जिनका selection होगा अब जिनका नहीं हुआ है कुछ नहीं हो पाएगा